हेलो फ्रेंड्स आज का वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है क्यूंकि आज हम बनाने जा रहे हैं सूपर टेस्टी, सूपर क्रिस्पी, यह एकदम न्यू इस्टाइल के आलू और ब्रेड के लॉलिपॉप आज की यह जो रेस्पी है यह बहुत खास है क्यूंकि इसमें आपको कर्लिट का भी स्वाद आएगा, ब्रेड रोल का भी और पिज्जा का भी, खा कर तो बस मज़ा आजाएगा जितने यह खाने में टेस्टी, बनाने में सूपर सिंपल आसान, और सबसे अच्छी बात है कि यह बनाएंगे ब्रेड के बचे हुए किनारों से तो है नहीं यह बिल्कुल अमेजिंग रेसिपी नमस्ते दोस्तों, आपका हर्दिक स्वागत है आपके अपने निकीज कुकिंग कॉर्नर में फ्रेंट्स वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक निवेदन है यह वीडियो आपको पसंद आए तो आप लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अपने चाहने वालों को सेर भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी तरह की टेस्टी और अमेजिंग डेसिपी के लिए तो चलिए फटाफट इस कटलेट और ब्रेड रोल को बनाना सुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम जैसा की बताये थे कि यहां पर हम ब्रेड के जो किनारे बच जाते हैं जैसे की अकसर कश्टाड या फिर कोई और मिठाई बनाते हैं तो यह बच जाते हैं तो आज हम इसी का यूज करेंगे तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे हातों से हलका सा प्रेस कर देंगे जिससे की यह पानी में सोख हो जाए यानि की यह फूल जाए और यह थोड़ा सा सौब्ट हो जाएगा तब तक हम इसे साइड बे रख देते हैं और अब इसके साथ हमें चाहिए उबले हुए आलू यहाँ पर आलू की quantity आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं तो यहाँ पर 6-7 medium size के आलू हम उबाल कर छील कर ले लिए हैं तो इसे अच्छे से mess कर लेंगे आलू अच्छे से mess हो जाने चाहिए ताकि कटलेटे एक दम आराम से बन सके तो यह आलू जब mess हो जाए तब इसमें एक बड़े साइज का बारी कटा हुआ प्याज डालेंगे हरी मिर्च बारी कटी हुई डालेंगे इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं एक चमच्चाट मसाला और एक चमच्च जीरा इन सब को डाल कर इसे मिला लेंगे इसे पूरा नहीं मिलाना है क्योंकि जो ब्रेड में हमने पानी डाल कर रखा था इसे पहले अच्छे से मैस कर लेंगे यह आप देख रहे हैं इस तरीके से यह मैस हो गया है तो इसे हम आलू के मिक्चर में डाल देंगे अब डालने के बाद इसे भी अच्छे से मिला लेंगे प्रेंट्स इस कटलेट में मसाले बहुत ही हम कम डालेंगे बहुत सारी मसाले इसमें नहीं डालेंगे फिर भी इसका स्वाद इतना लाजवाव होता है कि आप अगर एक बार बना लिये तो गारेंटी है कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे तो जब ये ब्रेड इसमें मिल जाए तब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक नमक हम एक चमच डाले हैं और जरा साहल दी और ये है बारी कटा हुआ हरा धन्या बस इतनी मसाले हम इसमें डाले हैं इसके अलावा इसमें और कुछ नहीं डालेंगे और इसका स्वाद बहुत ही बेहतर होगा तो बस इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे जब तक ये नमक अच्छे से इसमें मिलना जाए तो आप देख रहे हैं कि ये मिक्चर तैयार हो गया है तो अब हम इसे साइड में रखते हैं और यहाँ पर हम एक सलरी बना कर तैयार करेंगे यानि कि बैटर तो इस बैटर के लिए आप कॉन फ्लोर या फिर आरा रोट या फिर मैदा या फिर चावल का आटा इन चारों में से कुछ भी ले सकते हैं हम यहाँ पर ले रहे हैं आरा रोट और इसमें डाल दे रहे हैं थोड़ा सा नमाक, आधी छोटी चम, चिली फ्लैक्स और बारिक कटा हुआ जरा सा धनिया बस इन सब को डाल कर इसे मिला लेंगे प्रेंट्स आरा रोट में यहीं होता है कि जब आप इसका इसलरी बना कर रख देंगे तो यह बार-बार नीचे तले में बैठ जाएगा पर कानफलोर के साथ ऐसा नहीं होता है तो बस यहाँ पर इतनी ही फरक है बागी टेस्ट में आपको कोई भी फरक नहीं आएगा तो अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पर हम प्लेट में ले लिए हैं एक कप सूजी तो अब सारी चीजे तैयार हैं तो चलिए फटाफट से हम यहाँ पर कटलेट बना लेंगे तो यहाँ पर हाथ में जरासा पानी लगा लिए हैं और यह है आईस क्रीम स्टीक इससे जब आप इसे लॉली पॉप का सेप देना है तो आप इसका इस्तेमाल जरूर करें तो इस तरीके से थोड़ा सा अलू का मिक्चर हाथ पर लेंगे उसके बाद उसके बीच में यह आईस क्रीम स्टीक रखेंगे और हाथों से हलका सा प्रेस करते हुए इसे लॉली पॉप का सेप दे देंगे नीचे थोड़ा सा पतला होता है और उपर थोड़ा सा मोटा लगाईएगा आलू का मिक्चर जिससे कि ये उपर मोटा और नीचे पतला दिखे तो इसी तरीके से एक और हम आपको बनाते हुए दिखा रहे हैं ताकि आपको कोई भी दिकत ना हो जब आप इसे बनाईए तो अब इसी तरीके से सारे लॉलिपाप बनाकर तयार कर लेंगे तो यहाँ पर हम आधे आलू ब्रेट के मिक्चर से लॉलिपाप बनाए हैं और आधे आलू के मिक्चर से चीज बॉल्स बनाएंगे चीज बोल्स बनाने के लिए आपको यहाँ पर चीज चाहिए तो यह देखिए हम यहाँ पर यह क्यूब वाला चीज ले लिए हैं तो इसमें हम चार पिस कर लेंगे बहुत छोटा नहीं करेंगे चार पिस काफी बड़ा हो जाएगा तो बस इसमें हम ये मिक्चर हाथ पर लेंगे उसे फैलाक और उसके बीच में एक क्यूब डालेंगे उसके बाद इसे इस तरीके से गोल सेब दे देंगे ये देखिए इस तरीके से तो सेम तरीके से हम सारे चीज बॉल्स बना कर तयार कर लेंगे यानि कि जितने आपको बनाने हैं उतने आप बना सकते हैं तो यहाँ पर ये cheese balls बन गया है तो चलिए अब आगे का process कर लेते हैं इसमें आपको सूजी, slurry, ये balls और ये lollipop लेना है तो सबसे पहले लॉलिपॉप को उठाईए और इस लरी में इस तरीके से घुमाते हुए डिप कर दीजिए उसके बाद इसे एक दो सेकेंड टक रोख के रखिए कि जो इसमें से पानी निकल रहा है उसे निकल जाने दीजिए फिर उसके बाद ये सूजी वाले प्लेट में अच्छे से रोल कर दीजिए ये देखिए इस तरीके से तो ऐसे ही रोल करते जाईए और एक बार फिरी से इस तरीके से डिप कीजिए उसके बाद इस सूजी वाले में आप उसे अच्छे से रोल कर लीजिए और थोड़ा सा सेप इधर उधर होता है तो आप हांच से इसे अच्छे से प्रेस कर सकते हैं यह देखिए इस तरीके से इससे सूजी इसमें चिपक भी जाएगा और इस सेप भी नहीं खराब होगा तो अब सेम तरीके से यह चीज ब्रेट रोल को भी हम इसी सलरी में ऐसे डिप करेंगे उसके बाद इसे सूजी में इस तरीके से रोल कर देंगे यह करना बहुत ही इजी है और इससे यह कटलेट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आ रही होगी तो आप प्लीज वीडियो को लाइक कर दें ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर कर दें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे की हमारी ऐसी ही बेहतरीन वीडियो आपको मिलती रहेंगी तो चलिए अब हम इसे फ्राइ कर लेते हैं तो गैस ओन हम कर दिये हैं और इसमें हम डाल दिये हैं थोड़ा सा सरसो तेल और थोड़ा सा रिफाइन डॉयल और ये गरम होने के लिए हम पहले ही रख दिये थे गरम हो चुका है तो इसमें हम ये जो लॉली पाप बना के रखे थे उसे डाल देंगे उसके बाद इसमें थोड़ा जगह और है तो एक और लॉलिपॉप को हम इस तरीके से डिप करके सुझे में रोल करके इसे भी डाल देंगे इसे फ्राई करते समय आप ध्यान रखें कि तेल गरम हो और फ्लेम को तेज ही रखें क्योंकि आलू अगर तो अपने आप में पका हुआ है उसे पकाना तो है नहीं सिर्फ हमें क्रंची बनाने के लिए इसे फ्राई करना है फ्रेंड्स क्या आपने कभी मसरूम पकावडा और चीज ब्रेड रोल्स या फिर कस्टर्ड वाली ब्रेड की बहुत ही आसान मिठाई ट्राई की है अगर नहीं तो आप हमारे चैनल पर जरूर देखिएगा आपको वो रेज़ भी बहुत पसंद आएगी उसकी लिंक हम डिस्रिप्सन बॉक्स में दे देंगे वहां आप देख लिजिएगा तो ये देखिए ये चीज बॉल्स भी तयार हो गए हैं तो अभी नहीं हम निकाल लेते हैं ये देखिए ये सूपर क्रिस्पी सूपर टेश्टी लॉली पॉप बनके तयार है और साथ में इसके ये बनके तयार है ये चीज बॉल्स ये इतना ज्यादा क्रिस्पी बना है कि खा कर तो बस मज़ा आ जाएगा तो फ्रेंड्स हम चल रहें इसे सर्व करने तो आप भी इसे बनाईए खाईए इंजॉय कीजिए और आपको हमारी रेस्पी कैसी लगती है आप हमें कमेंट कर जरूर बताईएगा और हमें इंस्ट्राग्राम पर फालो जरूर कीजिएगा ऐसी ही खास रेस्पी देखने के लिए तो मिलते हैं एक और नए वीडियो में नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बाई बाई